हेलो एवरीवन, नमस्कार आप सभी को। Doubtnut में आपका स्वागत है। मैं हूं प्रियंका, आपकी हिंदी टीचर। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आपके टर्म वन के एग्ज़ाम्स हो चुके हैं, अब आपके Term 2 के एग्ज़ाम्स आने वाले हैं। तो आज हम Term 2 की ही तैयारी करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम बताएंगे, बताना चाहते हैं आपको कि आज हम पढ़ेंगे आपकी बुक स्पर्श, स्पर्श भाग दो, जो कि आपकी टेंथ की सीबीएसई की बुक है और इसका जो चैप्टर है भाई बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग है और ये आपका Term 2 में किस सिलेबस में आना है, ठीक है। तो आपने सुना होगा कि आपका एक चैप्टर है भाई kar chale hum fida, जो कि कैफ़ी आजमी जी के द्वारा लिखा गया है, ठीक है। तो भाई ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सा चैप्टर है और मुझे उम्मीद है कि बच्चों को ये चैप्टर बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। चलिए, तो सबसे पहले इस चैप्टर को पढ़ने के पहले हम जानेंगे कि किस तरीके से हमें इस चैप्टर को एक एक उसकी एक एक लाइन को पढ़ना है, उसके बाद उसके लेखक के बारे में जानना है, क्योंकि क्या होता है कि जब हमारा एग्ज़ाम आएगा तो अक्सर हम लोगों से उसके राइटर, उसके लेखक के बारे में पूछा जाता है। तो अब चूँकि हमारी ये कविता है जो कैसी है, जो कि देशभक्ति पर आधारित है, तो मैं उसके पहले कुछ आपको बताना चाहूँगी कि जब मैंने पहली बार इस कविता को, जो कि एक गीत है, जब मैंने इसको सुना, मेरा खुद का ये पर्सनल एक्सपीरियंस है, जब मैंने इसको सुना मुझे बहुत अच्छा लगा। मतलब कहते हैं ना कि गूज़ बम्ब आ गए, मतलब कांटे उठ गए थे, अरे ये मैंने क्या सुन लिया। फिर मुझे भी लगा कि भाई मुझे भी अपने देश के लिए कुछ करना है, ठीक है। तो ये जो आपका गीत है ये है आपका kar chale hum fida, जिसका शीर्षक है, और ये आपकी स्पर्श भाग दो बुक से लिया गया है, ठीक है। और ये जो गीत है ये हमारी बॉलीवुड मूवी जिसका नाम हकीकत है उससे लिया गया है। इसके लेखक कैफ़ी आजमी जी हैं। तो बहुत सारे बच्चों ने इस गीत को सुना होगा, क्योंकि जब भी हमारे यहाँ स्वतंत्रता दिवस मतलब कि पंद्रह अगस्त और गणतंत्र दिवस मतलब कि छब्बीस जनवरी मनाया जाता है, तो अक्सर आपने देखा होगा कि हमारे स्कूलों में भाई यही गीत बजता है। सबसे ज़्यादा हमारे स्कूलों में यही गीत बजता है कि भाई kar chale hum fida जाने तन साथियों। बहुत सारे बच्चों ने सुना होगा इसको। और भाई मुझे तो ये गीत बहुत ज़्यादा पसंद है। वो कैसे? क्योंकि जब जब ये गीत सुनते हैं तो लगता है कि मन में आता है यार मुझे भी अपने देश के लिए, अपने देशवासियों के लिए, अपनी मातृभूमि के लिए कुछ करना है। और जैसे हमारे मन में ये भावनाएं आती हैं तो हम सोचते हैं अगर हमारे मन में ये भावनाएं आ रही हैं इसका मतलब है कि हमारे भी कुछ लक्ष्य हैं, हम भी आगे आके अपने देश के लिए कुछ करना चाहेंगे। लेकिन अब चूँकि अभी तो आप सिर्फ टेंथ स्टैंडर्ड में हैं, तो अभी सिर्फ आपको आप, आपका एक ही लक्ष्य होना चाहिए, आपके एग्ज़ाम्स, आपका टेंथ स्टैंडर्ड, और इसके बाद आप धीरे-धीरे स्टेप बाय स्टेप अपनी मंजिल पे चढ़ेंगे, लेकिन उसके पहले सबसे पहले आपको अपनी एग्ज़ाम्स पे, अपनी स्टडी पे, अपनी पढ़ाई पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना है, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि बच्चों को ये कविता, ये गीत बहुत ज़्यादा मज़ेदार लगेगा। तो चलिए अभी हम सबसे पहले जानेंगे कि मैं कौन हूँ। मैंने आपको बताया मैं प्रियंका दुबे, आपकी हिंदी टीचर। आपके साथ मैं, आप लोगों ने मेरे साथ टर्म वन की पढ़ाई की की थी ना, अब हम Term 2 की भी पढ़ाई करेंगे, ठीक है। तो ये हमारी CBSE Term 2 की क्लास हिंदी क्लास है और मैं आप, आपकी मैम यानी कि प्रियंका दुबे, ठीक है। तो भाई आप सभी का welcome है, मतलब स्वागत है हमारे Doubtnut में। अब हमारे पास शीर्षक दिया गया है kar chale hum fida. तो भाई आपके मन में आ रहा होगा कि भाई मैम कह रही हैं बहुत ही मज़ेदार गीत है, बहुत ही इंटरेस्टिंग गीत है। तो भाई कैसे है, जब तक आप इस गीत को पढ़ नहीं लेते तब तक आपको समझ में नहीं आएगा। और जब आपको एक बार आप इसको पढ़ना, और मेरी आपसे विनती है, मतलब रिक्वेस्ट है कि जैसे ही आप इस कविता को पढ़ो तो आप इस गीत को ज़रूर सुनना, क्योंकि जब आप इसको सुनोगे ना आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा, ठीक है। तो इसके कवि कौन है? कैफ़ी आजमी जी। और ये कविता हमारी पाठ्य पुस्तक स्पर्श भाग दो से के आठवें चैप्टर से ली गई है, ठीक है। ये हमारा चैप्टर एट है, kar chale hum fida, ठीक है। और जब आप YouTube पे ये गीत सुनेंगे आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और सबसे पहले हम जान लें कि भाई ये गीत कब लिखा था, ये कैफ़ी आजमी ने ये गीत किस पृष्ठभूमि पर लिखा था। तो आप लोगों ने सुना होगा कि हमारा भारत और चाइना का मतलब चीन का युद्ध हुआ रहा था, हुआ था। तो इसी युद्ध के दौरान ये गीत लिखा गया था, जिसमें बताया गया था जिसमें कि हमारे जो देश के सैनिक हैं तो सैनिकों की भावनाओं के बारे में हमें बताया गया था। चलिए ये तो हो गया भाई गीत। अब चूँकि हमारा ये काव्य खंड से लिया गया है तो काव्य खंड को हम जब एग्जाम में आता है तो हम कैसे लिखते हैं, पहले उस कविता का प्रसंग लिखेंगे, नहीं पहले लिखेंगे उसका संदर्भ, फिर लिखेंगे उसका प्रसंग और उसके बाद उस कविता की व्याख्या, मतलब उसका की भावार्थ, ठीक है। तो अब जानेंगे संदर्भ क्या होता है। संदर्भ का मतलब उसमें बताया गया है कि इस कविता को कहाँ से लिया गया है। तो इस कविता का संदर्भ क्या होगा कि यह कविता हमारी पाठ्य पुस्तक स्पर्श भाग दो के चैप्टर आठ से लिया गया है, ठीक है। और इसके लेखक कौन है? इसके लेखक हैं कैफ़ी आजमी जी, ठीक है। अब उसके बाद हम कैफ़ी आजमी के बारे में भी जानेंगे भाई, उनका जीवन परिचय जानेंगे कि उन्होंने अपने जीवन में उनका जन्म कब हुआ, उनकी मृत्यु कब हुई और उन्होंने कौन-कौन सी रचनाएं की हुई हैं। तो इन सबको हम कैफ़ी आजमी जी के जीवन परिचय में जानेंगे, ठीक है। अब हमारा गीत है kar chale hum fida. तो अब भाई हमें इसका प्रसंग भी पता होना चाहिए, हमें बताता, पता तो हो कि भाई इस कविता में हम क्या पढ़ने वाले हैं। तो प्रसंग, प्रसंग का मतलब होता है कि उस कविता में किसके बारे में बात की गई है, अर्थात किसका वर्णन किया गया है। तो इस कविता में कवि ने, इस कविता का प्रसंग क्या होगा कि इस कविता में कवि ने सैनिकों के देशभक्ति की भावनाओं के बारे में हमें बताया है कि जब सैनिक सीमा पर लड़ रहे होते हैं, अपनी जान की बाजी लगा रहे होते हैं, तो हमारे भारत के देशवासियों से वो उम्मीद रखते हैं कि हमारी जान तो जा रही है और मैं चाहता हूँ कि जिस तरह से मैं अपनी मातृभूमि के लिए, मैं अपनी धरती के लिए अपने प्राण न्यौछावर कर रहा हूँ, उसी तरह से हमारे देश के और नौजवान भी आकर इस, इसमें, इस प्रतियोगिता में, मतलब कि अपने देश को आज़ाद कराने में, अपने देश के लिए लड़ने के लिए अपने प्राणों की बाजी हंसते हंसते अपने प्राणों की बाजी लगा दें। तो ये जो सैनिक है वो सैनिक के मन की बात को इस कविता में, इस गीत के माध्यम से कैफ़ी आजमी जी ने हम लोगों के सामने रखा हुआ है कि भाई वो क्या है कि लेखक कहते हैं, लेखक ने लिखा है कि जब एक सैनिक बॉर्डर पर लड़ रहा होता है तो किस तरीके से क्या-क्या भावनाएं, क्या-क्या बातें उसके मन में आती हैं। तो लेखक ने इस गीत के माध्यम से हमें उन्हीं सब बातों को बताया है। चलिए तो अब हम इन सबके पहले अभी तक हमने जाना इस कविता का संदर्भ, इस कविता का प्रसंग, और फिर हम जानेंगे इस कविता के कवि यानी कि कैफ़ी आजमी जी का जीवन परिचय, और उसके बाद भाई हम इस कविता का भावार्थ जानेंगे। और मैं हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ कि ये कविता, ये गीत बहुत सारे बच्चों को पसंद आएगा, क्योंकि सबने ये गीत सुना हुआ होगा, क्योंकि मैंने बताया कि पंद्रह अगस्त और छब्बीस जनवरी पे अक्सर ये गीत बजा करता है। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम कैफ़ी आजमी जी का लेखक परिचय जानेंगे। लेखक परिचय मतलब कि लेखक का जीवन परिचय। ठीक है, जीवन परिचय तो भाई आपको याद रखना ही रखना ही है, क्योंकि क्या होता है कभी-कभी एग्जाम में यही सब पूछ लिया जाता है कि भाई सूरदास का जन्म कब हुआ, तुलसीदास ने कौन-कौन सी रचनाएं लिखी हैं। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि भाई हमेशा ये जो भी लेखक परिचय, जो भी इनका जीवन परिचय है वो अच्छे से पढ़ना और अच्छे से याद रखना। ठीक है, चलिए तो अब ये है कैफ़ी आजमी जी, इनका एक चित्र है हमारे पास, क्योंकि अब ये नहीं रहे हैं इसलिए हमारे पास इनका एक चित्र है। ठीक है, चलिए तो अब हम जानेंगे इनका पूरा नाम। तो भाई कैफ़ी आजमी का पूरा नाम अख्तर हुसैन रिजवी था और ये इस्लाम धर्म के थे। ये तो आपको भाई नाम से ही समझ आ रहा है कि इनका धर्म कौन सा था, ये इस्लाम धर्म के थे। और इनका जन्म हुआ था चौदह जनवरी उन्नीस सौ उन्नीस को और इनकी मृत्यु हुई थी सन दो हज़ार दो में। कब हुई थी इनकी मृत्यु? दो हज़ार दो में।
ठीक है, तो आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है कि भाई कैफ़ी आजमी का जन्म कब हुआ और उनकी मृत्यु कब हुई। तो इनका जन्म हुआ था 14 जनवरी सन 1919 को और इनकी मृत्यु हुई थी सन 2002 में। और भाई एक बहुत ही इंटरेस्टिंग बात मैं बताऊंगी कि कैफ़ी आजमी की जो बेटी है उनके बारे में भी आपने सुना होगा। वो कौन है? वो है हमारे बॉलीवुड की, हमारे हिंदी फिल्म सिनेमा की मशहूर अभिनेत्री जिनका नाम है शबाना आजमी। क्योंकि आप लोग अभी के बच्चे हैं, आप लोगों ने या मैंने भी उनके बारे में ज़्यादा नहीं सुना, उनकी ज़्यादा मूवीज़ नहीं देखी, लेकिन फिर भी आप लोगों ने अभी अगर पिछली कुछ मूवीज़ देखी हैं तो उनमें वो आई हैं और वो शबाना आज़मी जी कैफ़ी आज़मी जी की बेटी हैं। ठीक है, चलिए तो अब देखते हैं कि भाई कैफ़ी आज़मी जी का जन्म हुआ था 14 जनवरी 1919 को और उनकी मृत्यु हुई थी 2002 में। ठीक है, और वो व्यवसाय, व्यवसाय मतलब वो मुख्य रूप से कवि और लेखक ही थे और वो भारत के थे। और विधा, विधा का मतलब है कि उन्होंने क्या-क्या लिखा हुआ है। ठीक है, तो उन्होंने गज़लें लिखी हैं और नज़्म भी लिखे हुए हैं। और उल्लेखनीय कार्य मतलब कि उन्होंने इन इन रचनाओं को लिखा हुआ है, जैसे कि आवारा सजदे, इनकार और आखिरी शब। और भाई कैफ़ी आज़मी ने हमारे हिंदी सिनेमा के लिए बहुत सारे गीतों का निर्माण किया है, मतलब उन्होंने हमारी बॉलीवुड फिल्मों के लिए भी बहुत सारे गीतों को लिखा हुआ है। और ये जो हमारा जो चैप्टर है ना, जिसका शीर्षक है kar chale hum fida, ये भी बॉलीवुड की एक मूवी हकीकत से लिया गया है। और ये जो मूवी है जिसका नाम हकीकत है, ये जब हमारा भारत चीन का जब युद्ध चल रहा था तो उसी पृष्ठभूमि पर आधारित ये मूवी है और ये गीत भी उसी से लिया गया है। ठीक है, उल्लेखनीय सम्मान मतलब कि इनको कौन-कौन से पुरस्कारों से नवाजा गया है। तो इन्हें फिल्म फेयर अवार्ड, तो आपने सुना होगा कि भाई टीवी पे अवार्ड फंक्शंस आते हैं, बहुत सारे बच्चे देखते होंगे, भाई बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिल रहा है, किसी को बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिल रहा है। उसी तरीके से इनको भी फिल्म फेयर अवार्ड से सम्मानित किया गया था, जो कि हमारे हिंदी सिनेमा का सबसे महत्वपूर्ण सम्मान है, महत्वपूर्ण पुरस्कार है। तो भाई कैफ़ी आजमी जी को फिल्म फेयर अवार्ड से सम्मानित किया गया था। चलिए अब तैयार हो जाइए, हम लोग एक बहुत अच्छी कविता, एक बहुत अच्छा गीत पढ़ने वाले हैं। भाई मुझे तो ये गीत बहुत ज़्यादा पसंद आया जब मैंने इस गीत को पढ़ा अपनी, जब मैं विद्यार्थी जीवन में थी, और जब मुझे, मैंने कल रात देखा कि भाई मुझे तो ये इस बच्चे को पढ़ाना है, तो मैं बहुत उत्साहित थी, बहुत ज़्यादा एक्साइटेड थी, क्योंकि मुझे पता था कि हमारे जो बच्चे हैं उनको भी इस तरीके के गीत, इस तरीके की कविताएं बहुत ज़्यादा पसंद आती हैं। तो भाई अब जल्दी से आप लोग इस वीडियो को लाइक करना, और अगर आपके दोस्तों को नहीं पता है कि Doubtnut में हिंदी पढ़ाई जा रही है तो आप अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो की लिंक को शेयर करना और अपने सारे दोस्तों को बताना कि भाई अब Term 2 के एग्ज़ाम की फिक्र करने की, उसकी टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अब प्रियंका मैम हमें हिंदी पढ़ाएंगी और Doubtnut में अब से आपको हिंदी की Term 2 की तैयारियां करवाई जाएंगी। ठीक है बच्चों, चलो तो भाई अब आप देखो कि इसमें मैंने आपको दिखाया है कि किस तरीके से जो सैनिक है भाई वो कितनी मुसीबतों का सामना करते हैं अपने देश की रक्षा के लिए। ठीक है, तो हमने, हम पढ़ेंगे kar chale hum fida पाठ की व्याख्या। अब भाई आपके मन में एक सवाल आया होगा, क्योंकि आप इंग्लिश मीडियम के स्टूडेंट हैं, आपने फ़िदा शब्द नहीं सुना होगा। फ़िदा, फ़िदा का मतलब होता है न्यौछावर होना, जिसको इंग्लिश में हम सेक्रीफाइस भी कहते हैं। ठीक है, इस क्या होता है, कुछ शब्दों के अलग-अलग मतलब होते हैं, अलग-अलग मतलब कि वो जो कविता में लिए गए हैं वहाँ उसका कुछ और मतलब होगा और अन्य कविता में मतलब हो सकता है किसी दूसरी कविता में उसका भाई कोई और ही मतलब समझ निकल आए। इसीलिए आपको बिल्कुल भी परेशान नहीं होना है, बहुत अच्छे से बहुत ध्यान से बस अपनी बुक को, अपनी, अपनी बुक के चैप्टर को पढ़ना है और इस वीडियो को भाई बहुत ध्यान से देखना है। उससे क्या होगा कि आप इसको देखेंगे और सुनेंगे। कहते हैं ना कि हम किसी चीज़ को अगर सुन लेना तो वो हमें बहुत अच्छे से याद हो जाती है। जैसे गाने, भाई गाने सबको याद हो जाते हैं क्योंकि गाने हम सुनते हैं, ऐसा माना जाता है। और ये मेरा भी एक्सपीरियंस है कि भाई अगर हम किसी चीज़ को सुन रहे हैं तो सुनते सुनते वो चीज़ हमें बहुत अच्छे से याद हो रही है। तो भाई आप लोगों को तो फ़ायदा ही फ़ायदा है, आप मुझे सुन सकते हैं और जैसे आप मुझे सुनेंगे, मेरे शब्दों पर ध्यान देंगे तो आपको वैसे वैसे ये चीज़ें याद होने लगेंगी। तो मतलब कि अगर आप साल भर ये सब देख रहे हैं, पढ़ रहे हैं, अपने एग्ज़ाम से पहले प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आपको एंड में परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। क्योंकि कभी-कभी ऐसा मानते हैं कि भाई पढ़ा हुआ तो कभी-कभी हम लोग भूल जाते हैं, मैं भी भूल जाती हूँ, सभी भूल जाते हैं भाई, छोटा सा दिमाग है, क्या-क्या याद रखेंगे। लेकिन सुना हुआ हम लोग बहुत दिन तक याद रखते हैं, कभी नहीं भूलते। उसका सबसे बड़ा उदाहरण है गाना, सॉन्ग, भाई हर किसी को याद हो जाता है और मुझे भी बहुत सारे गाने याद हैं। और हर बच्चे को भाई आजकल के बच्चे तो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट और टैलेंटेड होते हैं, उनसे पूछ लो कि भाई ये कौन सी मूवी का गाना है, इसके आगे की लाइन क्या है, तो सभी बच्चों को पता होती है। उसीलिए, इसीलिए आप लोगों को अब स्पेशली सुनने पर जोर दिया जाने लगा है कि अगर आप किसी गीत को, किसी कविता को पढ़ेंगे तो हो सकता है आपको वो उतनी समझ ना आए, लेकिन अगर आप उसे ध्यान से सुनेंगे तो वो आप लोगों को अच्छे से समझ आ जाएगी। तो हम यही एक्सपेरिमेंट करते हैं भाई, सुन सुन के पढ़ते हैं। उससे क्या होगा कि बहुत लंबे समय तक आपको याद रहेगा और भाई एग्ज़ाम में आप बिल्कुल लास्ट मोमेंट पे रट्टा मारने की ज़रूरत नहीं होगी। क्यों? क्योंकि भाई मैंने तो प्रियंका मैम की सुनाई हुई कविता को, गीत को पहले ही सुन रखा है और सुनने से तो चीज़ें बहुत जल्दी याद रहती हैं और हम लोग भूलते भी नहीं हैं। ठीक है, तो हमेशा एक बात याद रखना, जब भी आप वीडियोस को या पढ़ाई से संबंधित कोई भी वीडियो देख रहे हैं तो उस पर कॉन्सेंट्रेट करना बहुत ज़रूरी है। उससे क्या होगा कि अब आपको उसके लिए एक्स्ट्रा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी, एक्स्ट्रा एफर्ट नहीं लगाने पड़ेगी कि भाई आपने सुन लिया, अब आपको याद है, अगर कल एग्ज़ाम में ये आ गया तो आपको पता ही है, क्योंकि आपको याद है, सिर्फ आपको एक बार रिवाइज करना है एग्ज़ाम के टाइम। इसीलिए बच्चों बहुत ध्यान से इस कविता को, इस गीत को सुनना। और मुझे लगता है कि जिस तरीके से ये गीत मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, आप लोगों को भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। चलो तो जल्दी से अब इस गीत को पढ़ना शुरू करते हैं, ठीक है बच्चों? चलो तो गीत है, kar chale hum fida जानो तन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। वतन का मतलब होता है हमारा देश, और फ़िदा, फ़िदा तो मैंने बताया है कि न्यौछावर होना, बलिदान कर देना, या फिर आपकी भाषा में बोले तो सैक्रिफाइस करना। kar chale hum fida जानो तन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। सांस थमती गई नब्ज जमती गई। भाई ये मेरा मन कर रहा है कि मैं इसको गा के सुनाऊं, क्योंकि ये कविता, ये गीत है ही ऐसा कि जो भी इसको पढ़ेगा वो अपने आप ही गुनगुनाने लगेगा, ठीक है। तो कहता है, सांस थमती गई नब्ज जमती गई, फिर भी बढ़ते कदम को न रुकने दिया। ठीक है बच्चों, आगे है, कट गए सर हमारे तो कुछ गम नहीं, सर हिमालय का हमने न झुकने दिया। अगर आप इसी तरीके से इस कविता को पढ़ोगे तो आपका इंटरेस्ट आएगा, आपको बहुत अच्छी लगेगी। और भाई इसके जो शब्द हैं वो बहुत ही सिंपल, बहुत ही साधारण है, तो इनका मतलब आपको समझ आएगा। लिखा है, चलो पहले हमारी दो लाइनें हैं वो और पढ़ लें। मरते मरते रहा बांकपन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। मुझे पता है मेरी आवाज़ उतनी अच्छी नहीं है, लेकिन मैं बस इतना चाहती हूँ कि भाई जो बच्चे ये वीडियो देख रहे हैं वो एक बार इसको बहुत अच्छे से पढ़ें और सुनें, जिससे उनको ये याद हो जाए। क्योंकि पर्सनली मुझे ये गीत, ये कविता बहुत ज़्यादा पसंद है और मैं जब जब इसे गुनगुनाती हूँ, इसे सुनती हूँ तो गूज़बम्प ये कांटे उठाते हैं भाई। तो चलिए अब सबसे पहले हम इस कविता का भावार्थ देखेंगे। भावार्थ तो आपको पता ही होगा, इस कविता को हम और भी सरल शब्दों में जानेंगे। तो हमने इसका संदर्भ देखा, इसका प्रसंग देखा, इसका जीवन परिचय देखा। अब हमें सिर्फ इसका देखना है भावार्थ। लिखा है, kar chale hum fida जानो तन साथियों। तो सैनिक जो कि भारत चीन सीमा पे ये आधारित ये गीत है, तो जब से उसके जो सैनिक हैं, जो सैनिकों के मन में जो भावनाएं आ रही हैं वो बताई गई हैं। सैनिक कहते हैं कि भाई kar chale hum fida जानो तन साथियों, कि हम लोग अपना जीवन, अपना प्राण अपनी मातृभूमि के लिए फ़िदा मतलब कि न्योछावर कर चुके हैं। अब अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों की, भाई हम लोगों ने अपनी जान अपनी मातृभूमि के लिए लगा दी है, अब हमारे बाद इस मातृभूमि की रक्षा करना तुम्हारा काम है। इसलिए कहा है कि अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। लिखा है सांस थमती गई नब्ज जमती गई, मतलब कि वो जब युद्ध लड़ रहे थे, जब वो युद्ध भूमि में थे, रण क्षेत्र में थे, तो भाई एक परिस्थिति ऐसी आई कि उनकी जो सांस थी वो थमने लगी और नब्ज जमती गई। मतलब वहाँ पे इतनी ठंड थी, इतना टेम्परेचर कम था वहाँ की, जो उनकी जो नब्ज होती हैं, जो नाड़ियाँ होती हैं भाई, वो भी जमने लगी थी। मतलब कि वो कितनी विपरीत परिस्थितियों में भी हमारे देश के लिए, हमारे देश की रक्षा के लिए अपनी लगातार दुश्मनों से लड़ रहे थे और उन्होंने अपना, उनके जो बलिदान दिया उन्होंने अपने जीवन का, वो ये भी हुआ कि जो युद्ध, जो दुश्मन थे वो हमारी धरती पर पैर नहीं रख पाए। लेकिन उन, वो जो सैनिक हैं वो अपने देशवासियों से उम्मीद करते हैं, उनसे आशा करते हैं कि भाई हमने तो अपना जीवन अपनी मातृभूमि के लिए गंवा दिया, अब आपकी बारी है, अब आप आइए सामने और अपने देश की रक्षा कीजिए। लिखा है फिर भी बढ़ते कदम को ना हमने रुकने दिया कि भाई कितनी भी विपरीत परिस्थितियां थी, हमारी सांस थम रही थी, नब्ज भी वो ठंड के कारण जम रही थी, लेकिन फिर भी हमने दुश्मनों को अपनी धरती पर, अपनी मातृभूमि पर पैर नहीं रखने दिया। कट गए सर हमारे तो कुछ गम नहीं, हमने अपने सर कट गए मतलब हमने अपनी जान गंवा दी, फिर भी हमें इस बात का कोई दुख कोई गम नहीं है, क्योंकि हमने अपनी मातृभूमि के लिए अपने प्राणों का बलिदान किया है। इसीलिए हमें इस बात का कोई दुख नहीं, कोई पीड़ा नहीं है कि हमारे प्राण चले गए। सर हिमालय का हमने ना झुकने दिया, बल्कि हमें इस बात पे गर्व है कि सर हिमालय, इस हिमालय को यहाँ पर सम्मान का प्रतीक बताया गया है कि भले ही हमारे प्राण चले गए, लेकिन हमने हिमालय को, हिमालय के सम्मान को, मतलब कि हमारे भारत के सम्मान को झुकने नहीं दिया। अब हंसते हंसते अपने प्राणों की बाजी लगा दी। मरते मरते रहा बाकपन साथियों। बाकपन का मतलब होता है वीरता का भाव। तो वो सैनिक कह रहे हैं कि भले ही हम मर रहे थे, लेकिन मरते मरते भी हमारे अंदर वीरता का भाव रहा, हमारे अंदर तब भी वही जोश, वही वीरता थी। अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। और अंत में वो कहते हैं कि भाई हम लोगों ने अपने देश के लिए, अपनी मातृभूमि की रक्षा के लिए, अपनी धरती के लिए अपने प्राणों की बाजी लगा दी, अब लेकिन इसके बाद आगे तुम्हारा ही काम है, अब तुम्हें ही अपने देश की रक्षा करनी है। इसलिए वो अंत में वो सैनिक कहता है अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। तो इस तरीके से हमारी ये पहली चार लाइन ये जो भी थी, हमने इसका भावार्थ देखा। मुझे उम्मीद है कि बच्चों को भाई ये भावार्थ बहुत अच्छा, बहुत अच्छे से समझ आया होगा। मेरी अब फिर से आपसे एक रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस गाने को, इस गीत को, इस कविता को ज़रूर पढ़ना और ज़रूर सुनना, क्योंकि आपके अंदर भी इस तरीके की भावनाएं आएंगी और आपको लगेगा कि भाई मुझे भी अपने देश के लिए बहुत कुछ करना है, ठीक है। तो इस पूरी कविता से हमें क्या शिक्षा मिलती है कि सैनिक कह रहे हैं कि भाई हमने तो अपने प्राण लगा दिए अपनी मातृभूमि की रक्षा के लिए, अब लेकिन जो हमारा वतन, जो हमारा देश है, वो अब हम तुम्हारे हवाले करके जा रहे हैं, अब तुम्हें ही इसकी रक्षा करनी है, ठीक है। तो ये भाई किस तरीके से इतनी ठंड में भी आप पीछे देख रहे होंगे ना कि बहुत ठंड है और जो सैनिक है वो किस तरीके से हमारे भारत का तिरंगा लहरा रहे हैं। तो भाई अब जल्दी से आप लोग बताओ कि तिरंगा कब लहराया जाता है। हमारे यहाँ तो एक तो 15 अगस्त पे, दूसरा 26 जनवरी पे, जब जब ये स्वतंत्रता दिवस, गणतंत्र दिवस आते हैं तब तक हमारे भारत देश का झंडा लहराया जाता है। वैसे तो हमेशा ही हमारे भारत देश का झंडा लहराता है और वही ध्वज, वही तिरंगा हमारे देश की शान है, ठीक है। तो आप ये पिक्चर देख रहे हैं किस तरीके से इतनी ठंड में भी, अभी वहाँ पे आपने पढ़ा था सांस थमती गई नब्ज जमती गई, मतलब इतनी कड़ाके की ठंड है कि भाई उन सैनिकों की नब्ज भी अब जमने लगी, लेकिन फिर भी वो लड़ते रहे और लड़ते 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 अंत में वीर गति को प्राप्त हुए, ठीक है। तो आप देख रहे हैं किस तरीके से ये यहाँ पर ये कुछ सैनिक अपने देश के तिरंगे का मान बढ़ा रहे हैं, ठीक है। अब हमारे पास कुछ अगली लाइन है, अब हम इनको पढ़ेंगे, फिर इनके बाद इनका भावार्थ मतलब कि इनका अर्थ देखेंगे। लिखा है, जिंदा रहने के मौसम बहुत है मगर जान देने की रुत रोज आती नहीं, हुस्न और इश्क दोनों को रुसवा करे वो जवानी जो खूह में नहाती नहीं। फिर लिखा है, आज धरती बनी है दुल्हन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। मैं साइड हूँ, आप लोगों को ये पूरी कविता दिख रही होगी और जिस तरीके से मैम ने इसको पढ़ा है आप भी एक बार पढ़ के देखिए, यकीन मानिए बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा आपको इसको पढ़ के, ठीक है। तो अब इसका भावार्थ हम जानेंगे। जिंदा रहने के मौसम बहुत है मगर, क्या हमारे पास तो जीवन जीने के, जिंदा रहने के मौसम बहुत है। जान देने की रुत, रुत का मतलब भी होता है मौसम, ठीक है, रुत को भी मौसम ही कहते हैं। तो कहा है कि जिंदा रहने के तो बहुत सारे मौसम हैं, लेकिन जान देने के लिए, अपने देश के लिए अपनी जान देने के का मौका बहुत ही कम लोगों को मिलता है। हुस्न और इश्क दोनों को रुसवा करें। रुशका, रुसवा का अर्थ होता है बदनाम करना। रुसवा एक उर्दू भाषा का शब्द जिसका अर्थ हिंदी अर्थ होगा बदनाम करना। तो है हुस्न और इश्क दोनों को रुसवा करे वो जवानी जो खूह में नहाती नहीं। तो यहाँ पर एक सैनिक कहता है कि वह व्यक्ति क्या जो हुस्न मतलब सुंदरता, मतलब जो सुंदरता और प्रेम का बलिदान करे, उसका त्याग करे, और वो जवानी ही क्या, मतलब कि वो जवान ही क्या जो जिसकी जवानी वो खूह में नहाती नहीं, मतलब वो जवानी ही क्या जो अपना पूरा जीवन अपने देश के प्रति समर्पित करते। तो भाई हम सभी जानते हैं कि जो हमारे देश के जो सैनिक होते हैं वो अपना पूरा जीवन अपने देश के लिए समर्पित करते हैं। वो भूल जाते हैं कि अब भाई मेरा जीवन, मेरा परिवार, उनके लिए उनका सब कुछ उनकी धरती और उनका देश ही होता है। इसी तरह वो सैनिक भी हमारे देश के युवाओं को प्रेरित कर रहा है कि हमें अपने जीवन में सुंदरता और प्रेम का बलिदान करना चाहिए, उसका त्याग करना चाहिए। और वो जवानी ही क्या भाई जो हमारे देश के लिए अपनी प्राणों की बाजी ना लगाए। ठीक है, आगे है, आज धरती बनी है दुल्हन साथियों, अब तुम्हारे हवाले बर्तन साथियों। दुल्हन बनी है कि मतलब दुल्हन की तरह नहीं सजी है, बल्कि किस तरीके से वो जो जवान थे वो लड़ रहे थे और उनका जो खून था, उनका जो लहू था वो किस तरीके से चारों तरफ फैल गया और धरती लाल हो गई। तो भाई दुल्हन लाल जोड़े में सजती है, उसी तरीके से सैनिकों के, वीरों के लहू से पूरा उनका जो खून था, जो ब्लड था, वो चारों तरफ धरती में फैल गया। और कहा है कि उसी, उसी लहू से, उसी ब्लड से जो धरती है वो दुल्हन की तरह सजी हुई दिख रही है। और अंत में वो कहते हैं कि अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों, कि हमने अपना जीवन अपनी मातृभूमि के लिए गवा दिया। मेरे प्यारे देशवासियों, मेरे प्यारे मित्रों और इस देश के युवाओं की, हमने तो अपना जीवन इस देश को समर्पित कर दिया और अब हम जाते जाते अपना देश, अपना वतन तुम्हारे हवाले करके जा रहे हैं। हवाले का मतलब होता है अब हम अपना जीव, अपना देश तुम्हें सौंप रहे हैं। इस तरह से वो जो सैनिक होते हैं वो अपनी भावनाओं को इस गीत के माध्यम से लोगों तक, मतलब देशवासियों तक पहुंचा रहे हैं। तो हमने इस पूरी कविता में क्या देखा गीत में, कि इस पूरे गीत में सैनिक के मन की भावनाओं का वर्णन किया गया है कि वो उस रण क्षेत्र में, युद्ध भूमि में भाई कैसा महसूस कर रहे हैं। और वो तो खुद तो जा रहे हैं, अपने प्राणों का बलिदान दे रहे हैं, लेकिन उस वक्त भी वो युवाओं को प्रेरित कर रहे हैं कि भाई वह जवानी भी क्या जो खूह में नहाती नहीं। तो हमने तो अपना जीवन देश के लिए कुर्बान कर ही दिया, अब आप आगे आइए और अब मैं अपना देश आपके हाथों में सौंप कर जा रहा हूँ। ठीक है, आप देख रहे हैं किस तरीके से ये पूरा एक युद्ध का एक चित्र है। ठीक है, तो किस तरीके से यहाँ पर एक सैनिक है जो बंदूक ले खड़ा है, यहाँ पे एक तोप है और यहाँ पे भी सैनिक है। तो देखा होगा भाई आपने बहुत सारी बॉलीवुड मूवीज में भी युद्ध कई बार देखे होंगे, रियल में तो नहीं देखे होंगे, लेकिन हम लोगों में बॉलीवुड मूवीज़ में देखे होंगे किस तरीके से इस तरफ से लड़ रहे होते हैं कुछ लोग, इस तरफ से आर्मी लड़ रही होती है, और किस तरीके से लोग अपनी जान की परवाह नहीं करते बल्कि वो अपने दुश्मन को भगाने में लगे रहते हैं और हंसते हंसते अपने प्राणों का बलिदान दे देते हैं। तो हम उनसे क्या शिक्षा मिलती है कि हमारे लिए भी सबसे पहले हमारा देश आता है, हमारी मातृभूमि, हमारी धरती आती है, जिसको हम कहते हैं हमारी भारत माता आती है, ठीक है। चलो तो अब भाई अभी हमने इस कविता को पढ़ा, अब इस कविता से संबंधित कुछ प्रश्न भी तो हो जाए, क्योंकि भाई मुझे कैसे पता कि बच्चे इस कविता को देख रहे हैं, सुन रहे हैं और ध्यान से सुन रहे हैं। मैंने बताया आपको कि अगर आप इसको ध्यान से सुनेंगे तब आपको ये कविता आप कभी नहीं भूल पाएंगे। और भाई ये गीत तो इतना अच्छा है कि अगर आपने इसको एक बार सुन लिया तो आपको ये हमेशा के लिए याद हो जाएगा, ठीक है। तो भाई अब मुझे जल्दी से बताइए कि kar chale hum fida गीत के गीतकार कौन है। भाई ये तो हमने अपने वीडियो के शुरुआत में ही देखा था कि इस गीत को किसके द्वारा लिखा गया था, कैफ़ी आजमी जी के द्वारा। और मुझे पता है कि बहुत सारे बच्चे इसका आंसर जानते थे, क्योंकि भाई टेंथ के जो बच्चे हैं, मैंने इनको पहले भी टर्म वन में पढ़ाया है, वो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है। और पता मुझे उनकी सबसे अच्छी बात क्या लगती है, वो ये कि जो बच्चे वो बहुत ध्यान से इन वीडियो को देखते हैं, सुनते हैं, क्योंकि उन्हें पता है कि जो मैम पढ़ा रही है वो उनके एग्ज़ाम्स के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। इसीलिए वो बच्चे, मतलब कि जो टेंथ क्लास के जो बच्चे आज ये वीडियो देख रहे हैं, तो मेरी उनसे यही रिक्वेस्ट है कि बहुत अच्छे से इन वीडियोस को देखना और लाइक करना, ठीक है बच्चों। और अगर आपके दोस्तों को नहीं पता है तो भाई उनसे भी शेयर कर देना, ठीक है। तो इसका सही आंसर होगा हमारा ए वाला विकल्प। एक जो गीतकार हो सकता है ये आपके एग्जाम में भी आ जाए भाई कि इस गीत को किसके द्वारा लिखा गया, तो इसके राइटर है कैफ़ी आजमी, ठीक है। चलो तो अब इसका अगली पंक्तियां पढ़ना शुरू करते हैं। है राह कुर्बानियों की ना वीरान हो। वीरान का मतलब होता है सुनसान होना, ठीक है। राह कुर्बानियों की ना वीरान हो, तुम सजाते ही रहना नए काफिले। काफिले का मतलब होता है यात्रियों का समूह। मैं एक बार फिर से कहूंगी कि हो सकता है कहीं पर कुछ और मतलब हो, लेकिन इस कविता में यहाँ पर काफिले मतलब है यात्रियों का समूह, और सामान्यतः काफिले का मतलब होता है यात्रियों का समूह, ठीक है। है फतह का जश्न इस जश्न के बाद है, मतलब मतलब जीत का जश्न तो इस जश्न के बाद है, जिंदगी मौत से मिल रही है गले, बांध लो अपने सर से कफन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। तो भाई हमने इस पंक्ति को फिर से पढ़ा और अब हम इस कविता के इस गीत को बहुत ही सरल शब्दों में समझेंगे। तो इसमें लिखा है, राह कुर्बानियों की ना वीरान हो, तुम सजाते ही रहना नए काफिले। तो वो जो सैनिक है वो अपने देशवासियों से कह रहा है कि ये जो राह कुर्बानियों की, मतलब हम अपने देश के लिए जो कुर्बानियाँ दे रही हैं ये वीरान ना हो, मतलब ऐसा ना हो कि बस हम ही लोग कुर्बानियाँ दे रहे हैं और इसके बाद हमारे देश में संकट आ जाए। तो वो कहते हैं तुम सजाते ही रहना नए काफिले, मतलब तुम इस तरीके से और नए लोग आगे आना और अपने देश की रक्षा के लिए बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले, हिस्सा लेना। तो ठीक है, फतेह का जश्न इस जश्न के बाद है, जिंदगी मौत से मिल रही है गले। तो वो कहते हैं कि इस फतेह मतलब इस जीत का जो जश्न है वह तो बाद है, लेकिन उनकी जो ज़िंदगी है वो अभी फ़िलहाल मौत से गले मिल रही, क्योंकि वो युद्ध लड़ते लड़ते इतने घायल हो रहे हैं कि अब वो वीर गति को प्राप्त होने वाले हैं। लेकिन इस परिस्थिति में भी वो जो सैनिक है वो क्या संदेश देता है, वो देशवासियों से क्या उम्मीद रखता है कि भाई मैंने तो अपने प्राण अपनी मातृभूमि के लिए गंवा दिए और अब मैं अपना वतन तुम्हें सौंप रहा हूँ और अब इस मातृभूमि की रक्षा करना तुम्हारा फर्ज है। इसीलिए मेरे प्यारे देशवासियों, इस मातृ इस अप, मेरे प्यारे देशवासियों, इस धरती को, इस धरती की और इस मातृभूमि की रक्षा अब तुम्हें करनी है। आगे है, बांध लो अपने सर से कफन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। वो कहते हैं कि अपने सर पर कफन बांध लो, मतलब कि जंग के लिए, युद्ध के लिए तैयार हो जाओ और अब तुम्हारे हवाले, मतलब कि मैं अपना देश अब मैं तुम्हारे हवाले करते जा रहा हूँ, तुम्हें सौंप कर जा रहा हूँ मैं अपने देश की रक्षा की जिम्मेदारी। मुझे उम्मीद है बच्चों को ये कविता, ये गीत समझ में आया होगा। ठीक है, चलिए भाई अब हमने इस इस पंक्ति के बाद हम फिर से एक प्रश्न हल करते हैं, तभी तो पता चलेगा कि कितने बच्चे इस पे ध्यान दे रहे हैं, कितने बच्चों का मन लग रहा है। ठीक है, तो प्रश्न है, सैनिक देश को किसके हवाले करके जा रहे हैं? बहुत ही आसान सवाल है, बहुत सारे बच्चों को इसका उत्तर पता होगा। ठीक है, तो पहला विकल्प है माता पिता के, भाई बहनों के, दोस्तों के या देशवासियों के। तो भाई जो सैनिक है वो अपना, अपने देश को अपने देशवासियों के हवाले करके जा रहा है। वो अपने माता पिता से नहीं कह रहा, उसको पता है मेरे माता पिता अकेले देश को संभाल नहीं पाएंगे, उसे पूरे देशवासियों की ज़रूरत है अपनी मातृभूमि के लिए, अपने देश के लिए। तो वो पूरे देशवासियों को संबोधित करते हुए कहता है कि अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। तो इसका सही उत्तर होगा हमारा विकल्प डी वाला। ठीक है, चलिए आप फिर से एक बहुत अच्छा यहाँ पे एक चित्र आपके सामने आया कि किस तरीके से हर परिस्थितियों में वो सैनिक लड़ते हैं। आप देख रहे हैं कि सूरज डूब रहा है, अंधेरा हो रहा है, लेकिन फिर भी लगातार युद्ध चल रहा है। चूँकि ये जो गीत है यह भारत चीन का जब युद्ध चल रहा था तब लिखा गया, तो उसी पृष्ठभूमि पर आधारित है कि किस तरह से जो हमारे देश के नौजवान अपने प्राणों की बाजी लगा रहे हैं। तो आप इस चित्र को बड़े ध्यान से देखिए किस तरह से उनका लक्ष्य, उनकी सिर्फ बंदूक पर भी वो अपना निशाना साधे हुए बैठे हैं, यहाँ वहाँ भ्रमित नहीं हो रहे हैं। तो हमें इससे ये भी शिक्षा लेनी चाहिए कि भाई जब हम पढ़ रहे हैं तब हमें यहाँ वहाँ के कार्य नहीं करना चाहिए, सिर्फ पढ़ाई पर ध्यान देना चाहिए। और वैसे भी भाई आपकी पढ़ाई, आपके कोर्स में इतनी अच्छी अच्छी कविताएं, इतनी अच्छी अच्छी कहानियाँ हैं कि यही आपका मनोरंजन करेंगी, आपको कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं है। और भाई ये गीत तो पर्सनली मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। जब इस गीत को मैं गुनगुना रही हूँ तो मैं अंदर से ही बहुत ज़्यादा खुश हो जाती हूँ। और जब मैं इस गीत को सुनती हूँ और जब मैं नहीं, आप लोग मतलब कि सभी लोग जब 15 अगस्त को ये गीत सुनते हैं तो उन्हें लगता है कि भाई मुझे भी अपने देश के लिए कुछ करना है। चलिए अब हमारी इसकी अगली पंक्ति है, खींच दो अपने खून से जमी पर लकीर। मतलब तुम अपने खून से, अपने ब्लड से जमीन पर लकीर खींच दो। क्या आपने रामायण अगर देखी होगी तो देखा ना कि किस तरीके से जो लक्ष्मण है वह एक लक्ष्मण रेखा खींचते हैं, एक लकीर खींचते हैं। उसी तरह उसी बात का उदाहरण देते हुए वो सैनिक कहता है कि खींच दो अपने खून से तुम अपने जमीन पर एक लकीर, इस तरफ आने ना पाए ना रावण कोई। मतलब रावण मतलब कि कोई हमारे देश का कोई दु-, जो दुश्मन है वो हमारे देश पर ना आ पाए, इसीलिए तुम अपने खून से लकीर खींच दो, एक लक्ष्मण रेखा बना दो, ताकि कोई भी देश का दुश्मन हमारी मातृभूमि पर पैर ना रख पाए। तोड़ दो हाथ अगर हाथ उठने लगे, छू ना पाए सीता का दामन कोई। यहाँ पर सीता का दामन का मतलब है हमारे मातृभूमि, हमारी धरती माता। राम भी तुम, तुम ही लक्ष्मण साथियों, अब तुम्हारे हवाले वतन साथियों। और फिर वो कहते हैं कि इस देश के राम भी तुम हो और लक्ष्मण भी तुम ही हो, मतलब कि तुम्हें ही लक्ष्मण रेखा बनानी है और राम भी तुम हो, कि मतलब तुम्हें ही अपने देश, अपने देश की आज़ादी के लिए लड़ना है। तो हमने इस पंक्ति में देखा कि जो सैनिक हैं वो कहते हैं कि भाई राम भी तुम ही हो, लक्ष्मण भी तुम ही हो, और अब मेरे देश के देशवासियों तुम्हें ही हमारे देश के लड़ना है। इसी तरीके से जो कैफ़ी आज़मी है उन्होंने इस गीत को लिखा है और उन्होंने मतलब एक सैनिक की भावनाओं का वर्णन किया है कि किस तरीके से वो सैनिक अपने देशवासियों को संबोधित करते हुए कहता है कि अब मेरा वतन अब तुम्हारे हवाले, मैं तुम्हें इसे सौंप कर जा रहा हूँ। ठीक है, तो चलो हमारे पास एक प्रश्न है, जल्दी से हम इसको हल करते हैं कि सीता का दामन से क्या भाव है। कि यहाँ पर हमारे पास चार विकल्प हैं। तो सीता का मतलब है देश की धरती। मैंने आपको बताया कि सीता का दामन मतलब कि हमारे देश की धरती, हमारी मातृभूमि। तो चलो हमने आज एक बहुत ही ज़बरदस्त एक गीत पढ़ा जो कि कैफ़ी आजमी जी के द्वारा लिखा गया होगा और मुझे उम्मीद है कि बच्चों ने इसे बहुत ध्यान से सुना होगा। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करना। और अब आगे वाली क्लास में आपको इस तरीके से बहुत सारी कविताएं, बहुत सारी कहानियाँ पढ़ाई जाएंगी। तो अभी के लिए इतना काफ़ी है, ठीक है। Thank you बच्चों, बाय। फिर मिलते हैं अगली क्लास में, बाय।